सो हेलो दोस्तों, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ? ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ स्वागत है मेरी एक ਨਵੀਂ वीडियो सो गाइस अभी इस वक्त हूँ मैं Jibhi में। तो बहुत सारे लोग हैं जो Jibhi में अच्छा एक होम स्टे ढूंढ रहे होंगे, जो कि बजट फ्रेंडली हो, जहाँ पे उनको खाना अच्छा मिल जाए, सर्विसेज अच्छी मिल जाए। तो एक ऐसा ही होम स्टे जिसमें मैं ठहरा हूँ, आपको पूरा टूर करवाने वाला हूँ कि कैसा होम स्टे, कौन कौन से रूम्स के रूम्स अवेलेबल है। प्राइस तो डिफर करते रहते हैं, लेकिन अगर आप फुल सीज़न में भी आते हैं तो भी आपको यहाँ जो कमरा है पच्चीस सौ का मिल जाएगा। फ़िलहाल मैं रह रहा हूँ ट्वेल्व हंड्रेड पर डे के हिसाब से ऑफ सीज़न, मतलब ऑफ सीज़न तो नहीं, लेकिन वीक डेज है इसलिए कम पड़ रहा है। अगर आप दिसंबर या जनवरी के टाइम आते हैं तो आपको अप्रोक्सीमेट पच्चीस सौ तक जो कमरा है यहाँ पे मिल जाएगा। बहुत ही अच्छी लोकेशन है, बहुत ही शांत लोकेशन पे। पूरा आपको टूर करवाता हूँ कि कैसे आप वहाँ पे पहुँच सकते हैं, कैसा कैसा रास्ता है, कौन कौन से जो रूम्स वगैरह वहाँ पे अवेलेबल है। तो भाई सबसे पहले आपको Jibhi के मेन मार्केट में पहुँच जाना है। मेन मार्केट ना रिवर के उसी साइड है। फिर आपको चलते चलते जो Jibhi Waterfall वाला रास्ता है उस रास्ते पे आ जाना है। Jibhi Waterfall से सबसे अच्छी बात इस जो होम स्टे की है कि Jibhi Waterfall से सिर्फ 400 मीटर की दूरी पे, मतलब 10 मिनट की वॉक से आप आराम से Jibhi Waterfall पहुंच सकते हैं जितनी बार चाहे आप। अगर आप टैक्सी वगैरह से आ रहे हैं तो आप डायरेक्टली Ananta Homestay पूछ सकते हैं और आप यहाँ पे पहुँच जाएंगे। देखो ऐसे कुछ व्यूज़ आपको दिखने वाले हैं। हमारी प्रॉपर्टी भी दिखाता हूँ आपको कहाँ पे। तो उसके आसपास भी अगर आपको यहाँ पे थोड़ा महंगा मिल रहा हो तो आप उसके आसपास के जो गेस्ट हाउस है वो भी ट्राई कर सकते हैं। ये बिल्कुल उसके आमने सामने के गेस्ट हाउस है। दो गेस्ट हाउस आपको यहाँ पे भी मिल जाएंगे। वो ऊपर आपको जो दिख रही है वो हमारी प्रॉपर्टी है जो आपको दिखाने वाले हैं। ये देखो सामने ऐसा कुछ जो व्यू है आपको देखने को मिलेगा। देखो कितना सुंदर व्यू है। ये उसके सामने की गेस्ट हाउस है और वो रहा अपना। तो अभी आपको ऊपर जाने का रास्ता भी दिखाता हूँ। यहाँ पे इसके अलावा ये वाला गेस्ट हाउस है, इसका नंबर नाम आपको दिख ही गया होगा, यहाँ भी आप आ सकते हैं। तो ऐसे आपको चलते जाना है। बहुत ही शांतमयी लोकेशन है, कोई यहाँ पे मतलब गाड़ियाँ वगैरह नहीं है। और ये है ऊपर जाने का रास्ता, यहाँ से आप ऊपर जा सकते हैं। ये देखो ऐसे हम ऊपर चले जाएंगे। वो बिल्कुल सामने पेड़ों के बिल्कुल बीचों बीच, ठीक है, जैसे ट्री हाउस कह सकते हैं आप, बिल्कुल पेड़ों के बीचों बीच अपना जो होम स्टे देखने को मिल जाएगा।
सो गाइज़ ये सबसे पहला रूम है जो बिल्कुल एंट्री पे आपको देखने को मिलेगा। तो इस रूम का पूरा टूर करा देता हूँ। ये रूम है जो अभी अभी चेकआउट हुआ था, तो अभी साफ़ सफाई नहीं हुई है, तो ज़्यादा ध्यान मत देना, ठीक है। तो आपको दिखा देता हूँ, ऐसा कुछ रूम है जो आपका रहने वाला ही रहेगा। सबसे पहले आपका वॉशरूम, वॉशरूम में गीज़र लगा हुआ है, बहुत ही खूबसूरत वॉशरूम है। पूरे जो रूम्स हैं ना वुडन से बने हुए हैं और जो ऊपर मड से बने हुए हैं, ठीक है? मड और वुड के मिक्सचर से बने हुए हैं। अंदर को रात को कितनी भी ठंड हो, ये बहुत ही ज़्यादा गर्म रहते हैं। स्पेशली जब स्नो वगैरह पड़ती है तो आपको इसमें रहने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है। बेड काफ़ी ज़्यादा अच्छे, ठीक है? बेडिंग भी आपको काफ़ी ज़्यादा क्लीन मिल जाएगी। बेडिंग्स है जो रेगुलर वॉश होती हैं। उसके बाद हम चले जाएंगे यहाँ के कॉमन एरिया में। आप थोड़ा सा आगे जाएंगे तो आपको पूरा प्योर जंगल देखने को मिलने वाला है। बिल्कुल ट्री हाउस की तरह आपको ये, ठीक है, फील देगा। एग्जैक्टली ट्री हाउस नहीं है, लेकिन ये नाइन्टी परसेंट आप ट्री हाउस ही कह सकते हैं। यहाँ पे जो प्लांट्स है वो भी काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगे हुए थे। देखो ऐसे ऊँचे ऊँचे पेड़ों के नीचे रहने का मौका आपको मिलेगा। यहाँ पे एक ऐसे पार्टी जैसा एरिया है जहाँ पे रात को म्यूजिक वगैरह चलता है, लाइट्स चलती है, जहाँ पे आप इंजॉय कर सकते हैं, जो आपको वीडियो के एंड में देखने को मिल जाएगा। उसके अलावा ये, ठीक है, बिल्कुल सामने अपना दूसरा रूम है। यहाँ पे टोटल प्रॉपर्टी में तीन रूम है। तो अभी आपको दूसरे रूम की है जो मिडल वाला रूम है, ठीक है, उसकी भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप जाएंगे तो ये रूम बिल्कुल बना हुआ है, तो कुछ इस कंडीशन में आपको जो रूम है मिलने वाला है। बहुत ही ब्यूटीफुल लोकेशन है, स्पेशली पूरे रूम में जो खिड़कियाँ हैं वो बहुत अच्छा फील देती है रात को, ठीक है। आप यहाँ पे इंजॉय करके देख सकते हैं कि पूरा बाहर का व्यू आपको दिख रहा है। जब भी आप अपनी आँख खोलेंगे तो आपको नेचर ही दिखेगा। तो ये भी बहुत काफ़ी यूनिक कॉन्सेप्ट है कि पूरे शीशे ही शीशे लगे हुए हैं ताकि आप नेचर को हर समय देखते रह सके। जब भी आप अपनी आंखें खोलेंगे पूरी सनलाइट दिन के समय अच्छी अंदर आ, आ, आती है, जिससे कि आप रूम में बैठे बैठे ही बाहर का नेचर का फील ले सकते हैं। खिड़कियाँ खोलना चाहे तो खोल सकते हैं, सभी खिड़कियाँ वगैरह खुल जाती हैं, बट बहुत ठंड रहती है तो आप खिड़कियाँ बंद करके ही व्यूज़ को एंजॉय कर सके, इसलिए शीशे लगाए गए हैं। उसके बाद ऐसा कुछ वॉशरूम आपको देखने को मिलेगा। इस वॉशरूम में भी गीज़र वगैरह अवेलेबल है, टॉवल वगैरह भी आपको मिल जाता है, ठीक है, एक सोप भी मिलेगा। उसके बाद ये पूरा कॉमन एरिया, नीचे बैठ के आप खा सकते हैं, वहाँ भी बैठ के खा सकते हैं खाना वगैरह, ठीक है। डिनर करने के लिए भी सब लोग यहाँ पे एक साथ बैठ जाते हैं। नीचे ये जो ओनर रहता है, ओनर में पूरी फैमिली रहती है, जिससे कि आपको जो खाना वाला वगैरह बनवाना है उनको, ठीक है, एक दो घंटे पहले बताना पड़ेगा। जो भी आप बनवाना चाहें, वेज नॉन वेज जो भी खाना आपको बनवाना है, बिल्कुल घर स्टाइल का, ठीक है, हिमाचली खाना, बिल्कुल लोकल फूड आपको एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा। उसके बाद अभी आपको, ठीक है, एक और रूम है जो दिखा देते हैं, ऐसा कुछ रूम है। ये तो मेरा ही रूम था जो मैंने लिया था। मुझे ये रूम का जो प्राइस पड़ा, अगर हम प्राइस की बात करें, जो सबसे पहले मैंने आपको रूम दिखाया वो रूम आपको पड़ने वाला है फिफ्टीन हंड्रेड पर डे। और ये रूम की अगर हम बात करें, ये रूम आपको पड़ने वाला है, ठीक है, ट्वेल्व हंड्रेड पर डे। अगर आप ऑनलाइन भी बुक कराना चाहें तो ऑनलाइन बुक करा सकते हैं, ठीक है। अनंता फार्म हाउस जो हो इस जगह का नाम है। अगर आप और डिस्काउंट में बुक कराना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करके मेरे थ्रू बुकिंग करा सकते हैं या मेरी रेफरेंस दे सकते हैं, जिससे कि आपको इस जो रूम के ऊपर काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट मिल जाएगा। उसके साथ हर रूम में प्राइवेट बालकनीज भी दे रखी हैं, जिसमें बैठ के अगर आप बाहर नहीं जाना चाहते ठंडी में तो आप यहाँ पे बैठ के, ठीक है, प्राइवेट बालकनी में चेयर और टेबल लगा हुआ है, जहाँ बैठ के आप खाना वगैरह खा सकते हैं। बाहर से व्यू देखेंगे तो कुछ ऐसा व्यू दिखेगा। सुबह सुबह तो बहुत ही ज़्यादा औसम लगता है। अभी तो धूप के कारण फ़ोन में इतनी अच्छी वीडियोज़ नहीं आ रही, लेकिन रियल में अगर आप देखेंगे बहुत ही खूबसूरत व्यू लग रहा था। और ये बिल्कुल शहर से Jibhi की मेन मार्केट से काफ़ी ऊपर आके तो आपको काफ़ी सुकून भी यहाँ पे मिल जाता है रहने में। डिनर की बात करें तो देखो, अगर आपको जैसे मैंने बताया कि खाना बिल्कुल होम स्टाइल में मिलेगा, घर जैसा खाना मिलेगा। अभी मैंने बनवाई थी अंडा भुर्जी, दाल, रोटियाँ, चावल, ठीक है। ये पूरा डिनर है जो पूरी मील मेरे को पड़ी, ठीक है, चार सौ रुपये में पड़ी, तो जो कि काफ़ी अच्छी है। और अभी जो रात हो चुकी है, आपको नाइट सीन भी दिखा देता हूँ कि रात को यहाँ पे कैसा फील आने वाला है। ये पूरा यहाँ का नाइट सीन है, तो काफ़ी अच्छा रात को भी सीन लगता है।
अभी तो सिर्फ पूरे जो कॉटेज में मैं ही था। अगर यहाँ पे आप अपने फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ के साथ आ रहे हैं, ठीक है, ग्रुप के साथ आ रहे हैं, तो आपको यहाँ पे यहाँ पे गाने वगैरह चला के आप डांस वगैरह कर सकते हैं। और स्नो के टाइम में तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है, क्योंकि यहाँ पे जितने भी पेड़ आपके ऊपर हैं पूरे स्नो कवर्ड होंगे। ये पूरा जो घर आपको दिख रहा है ये पूरा स्नो कवर्ड होगा, ठीक है। तो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आपको लगेगा एकदम Offbeat लोकेशन में। I hope आपको वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर।